Good evening everyone and welcome to my channel. I hope बहुत बढ़िया होंगे आप सभी। और अगर आप न्यू हैं इस चैनल पे तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब ज़रूर करके जाना, बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगा आपके लिए everyday English grammar and composition के सोल्यूशन के लिए। ठीक है, तो चलिए कुछ नया सीखते हैं। और हमने स्टार्ट की हुई है वर्कशीट नंबर 21। ठीक है, 20 तक हमारी अपलोड हो चुकी है और 24 तक टोटल्स हैं। हमने स्टार्ट करी है अब 21 वाली। फर्स्ट में है underline the noun phrases in this sentences. अब फ्रेजेस वाला जो सा चैप्टर था उसके अंदर अलग अलग पार्ट्स में दिया हुआ था कि नाउन की फ्रेज कौन सी है, एडजेक्टिव की, एडवर्ब की और वर्ब की। ठीक है, तो उसी से रिलेटेड इसने वर्कशीट के अंदर सारा मिक्स करके हमको दे दिया है। और हमने अब अंडरलाइन करना है नाउन फ्रेजेस को। और ये फ्रेजेस क्या होता है, ये कंप्लीट सेंटेंस ना हो करके सिर्फ एक सेंटेंस का पार्ट होता है जिसे नॉट कंप्लीटेड माना जाता है, क्योंकि ये डिपेंड भी होता है, सबऑर्डिनेट होता है, और अगर ये बोला जाए तो ये अधूरा सा लगता है। ठीक है, तो फर्स्ट में क्या रहेगा हमारा, डेट रेड बैग, और फिर हो जाएगा your dress. ये दोनों के दोनों ही हमारे नाउन फ्रेजेस हैं। सेकंड में क्या है, the first performance of the evening, और रहेगा 10 मिनट्स। थर्ड में है सम न्यू प्रॉब्लम और है द वेबसाइट। फोर्थ में है ए वेकेशन, और लास्ट वाले जो से 2 वर्ड्स हैं हमारे 4 मंथ्स, ये वाले। फिफ्थ में है ब्यूटीफुल पीसेस। सिक्स्थ में हो जाएगा the sun, the sky, days of pouring rain. Seventh में है the flowers in the garden. Eighth में हो जाएगा एंशिएंट मैथोलॉजी। नाइन्थ में है द लैंडलाइन फ़ोन, और लास्ट हमारा हो जाएगा a cup of perfectly made coffee and my favourite way. ठीक है, ये चैप्टर्स में आप पूरी की पूरी थ्योरी दे सकते, देख सकते हैं, वहाँ पे सारा का सारा एक्सप्लेन भी किया हुआ है। और यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ इसकी वर्कशीट थे और सोल्यूशन के रूप में मैंने आपको ये नाउन फ्रेजेस के नीचे अंडरलाइन करवा दिए हैं। अब इसी के सेकंड पार्ट में देखते हैं filling the blanks with appropriate noun phrases. अब हमने फिल करने हैं, मतलब पहले तो अंडरलाइन करने थे, इसने बना के दिए हुए थे, अब हमने क्या करने हैं, खुद से ही इसको प्रिपेयर करना है। फर्स्ट में इसने दिया कि पेरेंट्स यूजुअली लाइक, जो से माता पिता हैं उन्हें क्या पसंद है, तो इसका मैंने बनाया ओबिडेंट चिल्ड्रन। ओबिडेंट क्या होता है, जैसे कि आज्ञाकारी बच्चे, जैसे हम एप्लीकेशन ख़त्म होने के बाद थैंकिंग यू के बाद लिखते हैं ना यूअर्स ओबिडेंटली, आपका आज्ञाकारी शिष्य है, तो ये वहीं से मैंने वर्ड को लिया है। ओबिडेंट मतलब कि होता है जो आज्ञा को मानता हो।
सेकंड में हो जाएगा पी बी शेरी, ये कौन थी? हमारे एक इंग्लिश की बहुत ही अच्छी पोइट मानी जाती थी, ठीक है। थर्ड है वर्किंग ऑन दिस केस, जो सा ये केस है उसके ऊपर वर्क करना a job of extreme patience, मतलब कि बहुत ज़्यादा धैर्य रखने की ज़रूरत है। फोर्थ है कैन यू प्लीज़, इसका नहीं बनेगा तो मैंने क्रॉस लगा दिया है, फिर भी आप इसके साथ धक्का करो तो बना लेना। फिफ्थ है my cousin Ram will be going to Madrid, ठीक है। और सिक्स्थ वाले में हो जाएगा the people in this village are quite helpful. Seventh बनेगा हमारा my friends are going hiking. Eighth है the school will reopen after ninth month on twelfth January. ये कोरोना टाइम की बात कर रहे हैं क्या? नहीं, नाइन मंथ नहीं है, ए मंथ है, एक महीने के बाद, मतलब कि सर्दियों की छुट्टियों के बाद उसने बोला है कि ट्वेल्थ ऑफ जनवरी को हमारे स्कूल जो से हैं वो रीओपन हो जाएँगे। नाइन्थ में है can we get the English book, और जो सा ये क्वेश्चन मार्क था ये यहाँ से हटा करके यहाँ लगा देना। अगर आप ये ना बना करके अपने क्लास के बच्चों के आईक्यू लेवल के अकॉर्डिंग भी सेंटेंस बनाना चाहें तो बना सकते हैं। गूगल के ऊपर बहुत सारा मटेरियल है, ज़रूरी नहीं है कि आपको इसी लेवल के बनाने हैं, ठीक है। आपको अच्छे लगे तो <clears throat> आपको अच्छे लगे तो बहुत अच्छी बात है, otherwise you can change it. Last है the organizers of the event have done their best to make sure everything is in place. C में इसने बोला है अंडरलाइन करना है हमको एडजेक्टिव, मतलब कि ऊपर ए और बी में तो चल रही थी बात नाउन फ्रेजेस की, अब आ गई हमारी एडजेक्टिव की बात। एडजेक्टिव क्या होता है? विशेषण होता है, जो क्रिया की विशेषता बताता है, मतलब कि जो जैसा काम हो रहा है उसके अंदर क्या क्वालिटी है, क्या गुण है, ठीक है, उसके बारे में बताते हैं। अब हमने देखा फर्स्ट वाला सेंटेंस, उसके अंदर कोई भी नहीं है तो मैंने लिख दिया नो एडजेक्टिव फ्रेज, ठीक है, इसके अंदर कुछ भी नहीं बनेगा। सेकंड जो सा है उसका बनेगा unparalleled strength and endurance. Third हो जाएगा with eye opening qualities. Fourth है विद कलरफुल एम्ब्रॉयडरी। एम्ब्रॉयडरी क्या होती है? जो हमारे सूटों पे, साड़ियों पे कढ़ाई की होती है वो वाली, ठीक है। तो चलिए अब चलते हैं हमारे नेक्स्ट।
फिफ्थ है the little girl went to the beach and found a box filled with gold, तो इसका आंसर हो जाएगा filled with gold coins. Next में है सिंड्रेला जो सी है meet a fairy godmother with magical powers, तो हमने अंडरलाइन भी इसी को ही कर देना है विद मैजिकल पावर्स। सेवन्थ में हो जाएगा इमोशनली स्टेटिंग स्पीच, नहीं स्पीच नहीं होगा, ओनली, uh, टू वर्ड्स है इसके अंदर। एट्थ हो जाएगा मच रिप्यूट। नाइन्थ में है एक्सक्लेम्ड साउथ कोरियन। और last one is extremely dry, बहुत ज़्यादा सूखा हो जाना, जैसे कि, अ, विंटर्स में हमारी स्किन हो जाती है, दैट्स टाइप ऑफ ड्राइनेस। चलिए अब करते हैं इसका लास्ट वर्कशीट का D part. Rewrite these sentences using adjective phrase, मतलब कि, अ, सी वाले में हमने ओनली अंडरलाइन किया था, अब हमने खुद से इसको थोड़ा सा चेंज भी करना है। मतलब कि आपको एक वर्ड दिया मिलेगा, उसी एक वर्ड को हटा करके उसकी थोड़ी सी तारीफ़ें बढ़ा करके उस वर्ड को कैसे हम बड़ा सा बना सकते हैं। फर्स्ट में है as years went by Alexander grew to be an ambitious leader. Ambitious क्या होता है? बहुत ज़्यादा महत्वाकांक्षी, बहुत सारी उसके अंदर इच्छाएं हैं, एबिलिटी भी है, करना भी चाहता है, तो उसे बोलते हैं कि बहुत अच्छे माइंड का है। तो इसको हमने पहले हटा देना है और इसकी जगह लिखना क्या है, a leader with high ambition. ठीक है, बाकी आपका सेम टू सेम रहेगा, जो काटा है सिर्फ उसकी जगह ही आपको ये राइट कर देना है। सेकंड में रहेगा it is a known fact that Suraj is an excellent writer. पहले एक्सीलेंट को काट देना और सिर्फ इस वर्ड की ज़्यादा जगह आ जाएगा एक्सट्रीमली गुड। थर्ड में है Mini is looking out through the glass window, तो ग्लास को हटा करके यहाँ पर आ जाएगा मेड ऑफ ग्लास, लेकिन ये आएगा कहाँ, ये विंडो के बाद आएगा। ठीक है, तो हमारा क्या बन जाएगा, जैसे through the window made of glass. ये फर्स्ट वाला और सेकंड वाला तो जहाँ कट किया उन्हीं की जगह आएगा, लेकिन थर्ड वाला जो मैंने राइट किया है ये विंडो के बाद आएगा। फोर्थ में जो सा वाइस है, वाइस को हमने पहले कट कर देना है, जिसका मतलब होता है बुद्धिमान, और हमने बना देना है मैन के बाद हमने ऐड करना है of wisdom. Grant is usually a quiet person, ठीक है, क्वाइट को हमने हटा देना है और पर्सन के बाद क्या लिखना है, क्या बन जाएगा हमारा sentence, Grant is usually a person of few words.
सिक्स में हमने स्पेनिश को हटा देना है, तो क्या बन जाएगा, a woman from Spain ask me for direction. ये एरो मैंने लगाया हुआ है, ये आएगा वुमन के बाद वर्ड। सेवन्थ है द ओल्ड वुमन स्पोक इन, फिर हमने इसको कट कर देना है और वॉइस के बाद क्या करना है, फुल ऑफ कंपेंशन। एट्थ में हो जाएगा Nikhil lived a life of comfort in his village. Comfortable को हटा देना है और बना देना है लाइफ ऑफ कंफर्ट, और इसके बाद वाला और उसके पहले वाला सारा का सारा आप सेम टू सेम राइट करते जाओगे, ठीक है। नाइन्थ हो जाएगा it was a full of suspense film, ठीक है। लास्ट है Ujjain in Madhya Pradesh is a very cold city, इसको काट देना और इसकी जगह आ जाएगा ए वेरी कोल्ड सिटी, ठीक है। तो चलिए हमारा पेज नंबर हो गया है 169 भी डन। आई होप आपको बहुत अच्छा लगा होगा और प्लीज़ इसको सब्सक्राइब करके ज़रूर जाना, शेयर भी करना, लाइक भी करना और आने वाली वीडियो का इंतज़ार भी करना, ठीक है। बहुत जल्द हम स्टार्ट करने वाले हैं फिफ्थ का, सिक्स्थ का और एट्थ का, बस यही पेंडिंग है और हॉलीडेज़ जो होंगी अभी विंटर्स की सब फिनिश हो जाएगा इसके अंदर। सो कनेक्ट रहने के लिए बहुत बहुत आपका दिल से थैंक यू है।